आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और लाजवाब पकौड़े वाली कढ़ी। कढ़ी हर जगह हर एरिया में अलग अलग तरीके से बनाई जाती है। आप एक बार इस तरीके से बनाइएगा, ये बहुत ज़्यादा लाजवाब बनकर तैयार हुई है। आपको ये कढ़ी बहुत पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। कढ़ी बनाने के लिए मैंने एक बड़ा सा पतीला लिया है। इसमें हम 2 कप थोड़ा खट्टा दही लेंगे। थोड़े से खट्टे दही से कढ़ी बहुत टेस्टी बनती है। दही को पहले ही मैंने फेंट कर ले लिया है। दही की जगह आप छाछ या लस्सी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। और अब हमने यहाँ पर 1/3 कप बेसन लिया है। बेसन को हम छान कर ले लेंगे ताकि इनकी गुठलियाँ निकालने में हमको प्रॉब्लम ना हो। तो बेसन को हमने छान लिया है। अब हम इसमें 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि इससे कढ़ी का कलर बहुत ज़्यादा डार्क येलो हो जाता है, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और साथ ही स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। मैंने यहाँ लगभग 1 चम्मच नमक डाला है। अब हम लकड़ी की मथनी से सबको पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें 1 लीटर पानी डालेंगे। यदि आपको और पानी की ज़रूरत महसूस हो तो वो हम बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं। और अब हम फिर से इसे बढ़िया से मिक्स कर देते हैं। कढ़ी का घोल बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम एक बड़ी सी कढ़ाई लेंगे और इसमें 2 बड़े चम्मच तेल डालेंगे। आप चाहें तो घी में भी तड़का लगा सकते हो। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच राई, 1/4 छोटा चम्मच मेथी दाना, 1/4 छोटा चम्मच हींग, 8 से 10 कड़ी पत्ता, 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च मैंने यहाँ कम तीखी वाली इस्तेमाल की है। 1 इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक का टुकड़ा डालेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इन्हें हल्का सा भुनेंगे क्योंकि अभी हम इसमें प्याज डालेंगे तो उनके साथ भी ये सब चीज़ें अच्छे से भून जाएगी। अब हमने यहाँ पर एक स्लाइस में कटा हुआ प्याज लिया है। आप चाहें तो बारीक काट कर भी प्याज डाल सकते हो। अब हम प्याज को मीडियम फ्लेम पर 2 मिनट के लिए भून लेंगे। हमने बिना लहसुन प्याज की कढ़ी भी शेयर की हुई है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो प्याज को हमने 2 मिनट के लिए भून लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें 1 चम्मच क्रश किया हुआ साबुत धनिया, 1 चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। इन्हें 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लेंगे। तो इस तरह से क्रश किया हुआ साबुत धनिया और कसूरी मेथी आप भून कर लेंगे तो कढ़ी का टेस्ट बहुत ही गजब का आएगा। तो ये देखिए, इनके साथ प्याज भी अच्छे से और भुन गया है। तो बस अब हम इसमें कढ़ी का घोल डाल देंगे। घोल को कढ़ाई में डालने से पहले चम्मच से एक बार चला दीजिएगा और अब हम ये सारा घोल इसमें डाल देते हैं। अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इसे कंटिन्यू तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें एक उबाल नहीं आ जाता है। इसे चलाना नहीं छोड़ना है वरना कढ़ी फट जाएगी।
और ये लीजिए, कढ़ी में उबाल आ गया है और हल्दी ने भी अपना बहुत ही अच्छा कलर छोड़ दिया है। ये देखिए, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर में ही कितना अच्छा कलर आ गया है। इससे ज़्यादा बिल्कुल भी इस्तेमाल मत कीजिएगा। तो बस अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और कढ़ी को 30 से 35 मिनट के लिए पकाएंगे और बीच-बीच में 2-3 मिनट के बाद हमें इसमें चम्मच चला देना है। तो जब तक हमारी कढ़ी पक रही है, हम फटाफट से पकौड़े बनाकर तैयार कर लेते हैं। पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बर्तन में 3 स्लाइस में कटे हुए मीडियम साइज के प्याज लिए हैं। यहाँ हमने एक बारीक कटा हुआ आलू लिया है, इससे हमारे पकौड़े बहुत टेस्टी बनेंगे। 8-10 बारीक कटा हुआ कड़ी पत्ता, 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 1 इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच क्रश किया हुआ साबुत धनिया डाल देंगे, इससे पकौड़े बहुत टेस्टी बनेंगे। 2 पिंच के करीब हल्दी पाउडर डाल दिया है, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला लिया है और आधा छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम आमचूर का पाउडर डालेंगे। एकदम चटपटे से पकौड़े बनाकर तैयार कर रहे हैं। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हमने यहाँ 1 कप बेसन लिया है। बेसन को थोड़ा-थोड़ा करके अच्छे से मिक्स कीजिए, एकदम बढ़िया से प्रेस करते हुए मिक्स कीजिएगा, क्योंकि आलू और प्याज में भी नमी रहती है तो हमें इसमें पानी की बहुत ही कम आवश्यकता होगी। थोड़ा-थोड़ा करके बेसन डालिए और ये लीजिए, हमने सारा बेसन इसमें डाल दिया है। अब हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत लग रही है, तो हमने यहाँ 3-4 चम्मच के करीब पानी लिया है। पानी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा। तो ये देखिए, इस तरह से हमने थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाया है। लगभग 3 से 4 चम्मच के करीब इसमें पानी डाल दिया है हमने। मैंने यहाँ एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाला है, जो मैं पहले डालना भूल गई थी, और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। इससे हमारे पकौड़े सॉफ्ट बनेंगे। तो ये हमारा पकौड़े का घोल बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसके पकौड़े बना लेते हैं। पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ तेल गर्म होने के लिए रखा हुआ है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा ताकि हमारे पकौड़े अंदर तक बढ़िया से सिके। अगर हाई फ्लेम रहेगा तो ऊपर से तो ब्राउन हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो बस अब हमें पकौड़ों को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए, हमारा एक बैच बढ़िया से फ्राई हो चुका है। इसी तरह से हम सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया और टेस्टी पकौड़े हैं, आप इन्हें ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो ये लीजिए, हमारे बहुत ही टेस्टी पकौड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। इधर हमें कढ़ी को पकाते हुए लगभग 35 मिनट हो गए हैं और बीच-बीच में मैं इसे चला रही थी। मुझे ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी लग रही है। मैंने इसमें और पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। जितना मेज़रमेंट हमने बताया है उसमें 3 से 4 लोगों का आराम से हो जाएगा। और अब हम इसमें ये सारे पकौड़े डाल देते हैं। पकौड़े डालने के बाद हम कढ़ी को मीडियम टू लो फ्लेम पर 1 से 2 मिनट के लिए और पकाएंगे। तो ये लीजिए, हमने कढ़ी को 1-2 मिनट और पकाया और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे।
ये कढ़ी पकौड़े जाने के बाद थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी, तो आप इस तरह की कंसिस्टेंसी ही इसकी रखिएगा। हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब हम इस पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसे आप ऐसे भी गर्मा-गर्म सर्व कीजिए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। लेकिन हम इस पर एक तड़का लगाएंगे। ऊपर से तड़का लगाने पर कढ़ी देखने में भी बहुत अट्रैक्टिव लगती है। तो इसके लिए हमने तड़का पैन में दो टेबलस्पून तेल लिया हुआ है। आप तेल की जगह घी का तड़का भी लगा सकते हो। तेल गर्म हो जाने पर हमने आधा चम्मच के करीब जीरा डाला है और जीरे को अच्छे से चटकने दीजिए। गैस की फ्लेम को एकदम लो रखिए। इसमें हम दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे। पहले इन्हें हल्का सा भून लेते हैं और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। तो यदि गैस की फ्लेम ऑन होगी तो लाल मिर्च काली हो सकती है। तड़का हमारा बिल्कुल तैयार है। हमने एकदम सिंपल तड़का बनाया है और ये तड़का हम कढ़ी पर डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी कढ़ी बनकर तैयार हुई है। आप सेम टू सेम तरीके से बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो बस अब हम इस कढ़ी को राइस के साथ इंजॉय करेंगे। राइस ही नहीं, आप चपाती के साथ भी खा सकते हैं। मैंने इसके साथ राइस बनाए थे। बहुत टेस्टी कढ़ी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।